Hello dear students, welcome to the ultimate studying platform STUON. Myself Avinash Karwar and I am here to teach you physics. I have done my BTech from IIT BHU in 2017. So let's begin our today's class.
आज के वीडियो लेक्चर में हम लोग Projectile Motion को कंटिन्यू करने वाले हैं, है ना। पिछले वीडियो लेक्चर में ही हम लोगों ने motion in two dimension start किया था, जिसमें Projectile Motion को देखा था। बेसिकली इस टॉपिक में मोशन इन टू डायमेंशन में दो टॉपिक है, है ना, अ, दो सब टॉपिक है। पहला है कि, अ, Projectile Motion एंड दूसरा है हमारा Relative Velocity. तो दोनों को ही जरा देखते हैं हम लोग अच्छे से कि कैसे इसके क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। ठीक, पहला हम लोग Projectile Motion की बेसिक थ्योरी हम लोगों ने देखा, कैसे हम, अ, टाइम ऑफ फ्लाइट फाइंड करते हैं, कैसे मैक्सिमम हाइट फाइंड करते हैं, है ना, रेंज ऑफ प्रोजेक्टाइल कैसे डिटरमाइन किया जाता है। तो इन सारी चीज़ों के बाद मेन है कि क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट हो जाते हैं कि क्वेश्चंस क्या होंगे। ठीक, तो क्वेश्चंस कुछ हम लोग सॉल्व करते हैं Projectile Motion पे, उसके बाद धीरे-धीरे आगे बढ़ेंगे Relative Velocity की तरफ। ठीक, तो आइए हम लोग कुछ क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। आई होप कि सब लोग आ गए होंगे, है ना, क्योंकि क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो भाई, अ, क्वेश्चन पहले पढ़ लेना इंपॉर्टेंट है। Projectile Motion हम लोग पढ़ रहे थे, जरा Projectile Motion पे देखते हैं कि किस तरह के क्वेश्चंस बनते हैं। तो लेट अस जस्ट अज्यूम कि ये हमारा एक्स वाई कोऑर्डिनेट है, सिस्टम है। ठीक, एक्स वाई कोऑर्डिनेट सिस्टम में एक प्रोजेक्टाइल है। क्वेश्चन है कि इफ अ प्रोजेक्टाइल, है ना, एक प्रोजेक्टाइल है जिसको ओरिजिन से at an angle of 30 degree fire कर दिया गया है, at an angle of 30 degree fire कर दिया गया है विथ वेलोसिटी 20 मीटर पर सेकेंड। ठीक है, क्या है कि एक प्रोजेक्टाइल है, इसको फायर कर दिया गया है हॉरिजॉन्टल लेवल से, कितनी वेलोसिटी के साथ, वेलोसिटी 20 मीटर पर सेकेंड के साथ इसको फायर किया गया है at an angle of 30 degree. कहां से, विथ एक्स एक्सिस और हॉरिजॉन्टल से 30 डिग्री पे फायर कर दिया गया है। तो सबसे पहले तो आसान आसान चीजें पूछी जाती है कि बताइए पहली टाइम ऑफ फ्लाइट कितना होगा इसका, टाइम ऑफ फ्लाइट कितना होगा। दूसरी बात बताइए रेंज कितना होगा, और तीसरी बात कि मैक्सिमम हाइट कितना होगा, मैक्सिमम हाइट कितना होगा। ठीक, ओके, हाँ, सॉल्व कीजिए आप लोग, फटाफट से सॉल्व करके आंसर निकाल लीजिए ना, फिर मैं सॉल्व करता हूँ, सब लोग देखेंगे कि कैसे क्वेश्चंस को सॉल्व किया जाता है। वो अलग बात है कि फॉर्मूला है हमारे पास, फॉर्मूला हम लोग यूज करके सिंपली निकाल सकते हैं, बट विदाउट यूजिंग फॉर्मूला हम लोग नॉर्मली क्वेश्चन को from the very basic motion के जो बेसिक इक्वेशन है वहां से स्टार्ट करते हुए कैसे सॉल्व करेंगे कोई भी क्वेश्चन को। ये तो ठीक है, सीधा साधा फॉर्मूला बेस्ड, अ, क्वेश्चन है तो इसको हम लोग फॉर्मूले से सॉल्व कर लेंगे। और भी कॉम्प्लेक्स क्वेश्चंस होंगे जिनको डायरेक्टली फॉर्मूला से सॉल्व नहीं किया जा सकता है, तो उसके लिए क्या करेंगे, हम हमेशा बेसिक से स्टार्ट करेंगे।
ठीक, जैसे पहली बात है कि टाइम ऑफ फ्लाइट, तो टाइम ऑफ फ्लाइट का अगर किसी को फॉर्मूला याद है तब तो वो डायरेक्टली फॉर्मूला पुट करेगा, time of flight is equal to two u sine theta by g, ये हमारा टाइम ऑफ फ्लाइट हो जाता है ना। रेंज की बात करें तो range is equal to u square sine two theta by g. Maximum height की बात करेंगे तो u square sine square theta by two g. फॉर्मूले अगर डायरेक्ट प्रॉब्लम है तब तो हम फॉर्मूला जानते हैं, फॉर्मूला जानते हैं, वैल्यू पुट करेंगे और हमें आंसर मिल जाएगा, है ना। इन केस की हमें फॉर्मूला याद नहीं है तो यहाँ पे वैल्यू पुट करके देख लेते हैं एक बार कि कितनी वैल्यूज आ रही है। ठीक, देखो टाइम ऑफ फ्लाइट में two u sine theta, that means two into velocity is given u sine theta, तो twenty into sine thirty, sine thirty is half divided by g, इसकी वैल्यू कितनी है टेन। ठीक, ये कितना हो गया टू, यानी कि टाइम ऑफ फ्लाइट हमारा आ गया two seconds. Time of flight two seconds आ गया। यार आप लोग क्या क्या बोले, two root three, root two, simply time of flight तो टू सेकेंड आ गया, यानी कि पार्टिकल जो है वो बहुत ज़्यादा देर तक हवा में नहीं रह रहा है, है ना। पार्टिकल बहुत ज़्यादा देर तक हवा में नहीं रह रहा है, दो ही सेकंड में गिर जा रहा है। ठीक, अब इस पे जरा गौर कीजिएगा कि दो सेकंड में गिर जा रहा है तो इस पे भी क्वेश्चन बन सकता है। देखिए आगे देख रहे हैं हम लोग रेंज, रेंज की बात करें तो रेंज में हम लोग डायरेक्टली हमें u पता है, साइन थीटा पता है, g पता है, तो रेंज में वैल्यू पुट कर देते हैं। तो रेंज की वैल्यू क्या आ जाएगी, r will be equal to u square, that means twenty का square sine two theta, sine two theta इस बार कितना हो जाएगा सिक्सटी डिग्री, क्योंकि थीटा थर्टी डिग्री है तो टू थीटा सिक्सटी हो जाएगा। बहुत बढ़िया, अपॉन जी, ये कितना आ गया four hundred into sine sixty degree is root three by two, root three by two हो गया। ठीक, forty root three by two, that means twenty root three, twenty root three, twenty root three हमारा क्या आ गया रेंज, रेंज आ गया हमारा, है ना। एक बार ध्यान से देख लीजिए, यू स्क्वायर यानी कि ट्वेंटी का square sine two theta, theta thirty degree है, sine two theta, two theta की वैल्यू सिक्सटी डिग्री हो गई, अपॉन जी ट्वेंटी ट्वेंटी फोर हंड्रेड sine sixty degree की वैल्यू रूट थ्री बाई टू, ये टू यहाँ रखा है मैंने, अपॉन जी टेन यहाँ पे। ठीक, सॉल्व कर दिया, ट्वेंटी रूट थ्री आ गया। चलो ठीक, ये रेंज हो गया। मैक्सिमम हाइट की अगर हम लोग बात करें तो maximum height h will be equal to, देखिए यहाँ पे U square again 400, 20 into 20, 400 into sine square theta यानी कि साइन थीटा की वैल्यू कितनी, हाफ है, तो इसकी साइन स्क्वायर थीटा यानी कि हाफ का square divide by two g means 20। ये कितना हो गया, 20 इंटू वन बाई फोर, ये कितना आ गया यार, 5 मीटर। कितना आ गया, 5 मीटर आ गया। आया है क्या किसी का? देखो ध्यान से यार, u square 400 sine square theta one by four हो जाएगा, टू जी ट्वेंटी, ठीक, ये कितना आ जाएगा, 20 and 20 into one by four that is equals to 5 metre, यानी कि हमारा जो पार्टिकल था वो 5 मीटर ऊपर जाएगा। और रेंज कितनी हो जाएगी उसकी, रेंज आ जाएगी 20 रूट थ्री। बोलो सबको समझ में आया नहीं आया कि कैसे सॉल्व करते, फॉर्मूला से है तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। अब बात है कि हम लोग फॉर्मूला हर बार यूज नहीं करेंगे, हम लोग फॉर्मूला हर बार यूज नहीं करेंगे, हम लोग सिंपली जैसे मोशन इन वन डी में सॉल्व कर रहे थे वैसे ही सॉल्व करेंगे, ये सब हटा देंगे, ये सब क्या करेंगे, हटा देंगे। देखो सब लोग एक बार देख लो यार ध्यान से, ये रेंज है हमारा, ये रेंज है, ये मैक्सिमम हाइट है और ये टाइम ऑफ फ्लाइट है 2 सेकेंड। देख लो ध्यान से कैसे कैसे आ रहा है, आंसर लिख लीजिए। बात आती है कि क्या ज़रूरी है हर बार हम लोग ये फॉर्मूला यूज़ करके ही सॉल्व करें? नहीं, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है यार, फॉर्मूला यूज़ करना इंपॉर्टेंट नहीं है। हम सिंपली कोई भी टफ क्वेश्चन हो, इजी क्वेश्चन हो, उसको सिंपल वे में हम लोग स्टार्ट करेंगे। क्या है, हम डिस्प्लेसमेंट और वेलोसिटी लिखते जाएंगे हर पॉइंट पे। Like displacement in x direction क्या होता है, u cos theta है ना, U T plus half A T square. U T में क्या आ जाएगा, U X T plus half A T square, ऐसे लिखेंगे ना, तो ये हाफ ए टी स्क्वायर खत्म हो जाता है, u cos theta into T आ जाता है, आता है नहीं आता? तो ये डिस्प्लेसमेंट इन एक्स डायरेक्शन दे दिया। इसी तरीके से डिस्प्लेसमेंट इन वाई डायरेक्शन अगर मुझे लिखना है तो लिखूंगा यू टी यानी कि u sine theta t minus half g t square. Displacement in y direction at any point of time, at any point of time. Displacement in y direction u sine theta, ठीक है, u sin theta की वैल्यू हम लोग पुट कर सकते हैं, माइनस हाफ इंटू टेन, ये कितना हो जाएगा five, five t square, five t square, g की वैल्यू पुट कर दी है मैंने 10, ठीक। अब ये एस एक्स हमें पता है, एस वाई पता है, ठीक। इसमें चाहिए क्या, देखिए टी टी, किसी भी टाइम पे आपको डिस्प्लेसमेंट चाहिए तो यहां से निकल सकता है, लेकिन इन्होंने बोला है कि हमें डिस्प्लेसमेंट कहाँ चाहिए, रेंज चाहिए। क्या चाहिए, रेंज चाहिए, तो टाइम ऑफ फ्लाइट निकालना पड़ेगा। टाइम ऑफ फ्लाइट के लिए हमने क्या किया था याद करो, वी वाई।
एस एक्स के सामने वी एक्स लिख देता हूं कि v x is equal to हमेशा u cos theta, u plus a t, a t खत्म हो गया, सिर्फ u बचा इधर। इधर वी वाई की अगर बात करें तो v y will be equal to u plus a t, u क्या हो जाएगा, u sin थीटा हो जाएगा, क्योंकि y डायरेक्शन की बात कर रहे हैं ना हम लोग, कोई कंफ्यूजन नहीं रहना चाहिए। वी वाई, वी वाई और v is equal to u plus a t, तो वी वाई क्या हो जाएगा, u y into a y. U y की ही तो वैल्यू लिख रहा हूं मैं, u sin theta plus a y की वैल्यू कितनी है, जी, वो भी नेगेटिव, जी वो भी नेगेटिव, याद रखना चाहिए हमेशा। अब मैंने बोला था कि टाइम ऑफ फ्लाइट, तो टाइम ऑफ फ्लाइट के लिए ये half of the time of flight पे, यानी कि जब पार्टिकल ऐसे जा रहा होगा तो इस वाले पॉइंट पे तो वेलोसिटी वाई डायरेक्शन में जीरो हो जाएगी, तो टी आ गया आपका u sin theta by g, यानी कि टोटल टाइम इसका टू टाइम्स हो जाएगा, two u sin theta by g. Value put कर देंगे, ये हमारा आ जाएगा टू सेकेंड्स, टाइम आ गया टू सेकेंड्स, यानी कि टोटल टाइम है ये आपका, क्या है टोटल टाइम है यहां से लेके यहां तक का, तो यही टाइम है, ये डाल दो यहां पे यार, एस एक्स में डाल दो, S x will be equal to u cos theta, यानी कि ट्वेंटी कॉस थर्टी डिग्री कितना हो जाएगा, half, sorry root three by two, root three by two into time, time कितना है टू सेकेंड, कितना आ गया यार ट्वेंटी रूट थ्री। बोलो क्या पहले भी यही आया था, एस एक्स जो आया वही तो हमारा रेंज हो जाएगा यार, जो एस एक्स आया वही तो हमारा रेंज हो जाएगा। एस एक्स क्या है, simply S x is the displacement in this direction and S y is the displacement in this direction. अब किस पॉइंट ऑफ टाइम पे ले रहे हैं वो डिपेंड करता है, अगर आप पूरा टाइम डाल देंगे तो पूरा मिल जाएगा, रेंज मिल जाएगा, आधा टाइम डालेंगे तो यहाँ तक का मिलेगा। अब देखो क्वेश्चन को घुमाया जाता है, है ना, ये तो सिंपल फॉर्मूला बेस था तो हम लोगों ने सॉल्व कर दिया। इसी में ऐसे पूछ दिया जाता है कि इसी में ऐसे पूछ दिया जाए कि फाइंड द टाइम, सेम यही क्वेश्चन है, इसमें पूछ दिया जाए find the time at which velocity makes an angle, makes an angle. अब वो एंगल देखो कई सारे क्वेश्चन आ सकते हैं इसमें। पहला पार्ट आ जाएगा makes angle zero degree with horizontal, zero degree with horizontal. दूसरा पार्ट आ जाएगा कि थर्टी डिग्री विथ हॉरिजॉन्टल, इसमें कुछ भी पूछा जा सकता है। सेम एज इनिशियल एंगल है ना, या फिर 10 degree with horizontal but downwards, but downwards. अब देखो ये चारों क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ लो तुम लोग। Find the time at which velocity makes an angle 0 degree with horizontal. Horizontal के साथ 0 डिग्री एंगल बना रहा है जब वेलोसिटी, कौन सा वेलोसिटी, वेलोसिटी वेक्टर यानी कि फाइनल नेट वेलोसिटी की बात कर रहा है कि नेट वेलोसिटी आपका जब है वो 0 डिग्री बना रहा है हॉरिजॉन्टल के साथ, तब बताइए टाइम कितना होगा। 30 डिग्री बना रहा है तब कितना होगा, 10 डिग्री बना रहा है तब कितना होगा। तो सब में क्या है, प्रोसेस सेम है। अगर एक क्वेश्चन आप कर सकते हैं तो सारे क्वेश्चन कर सकते हैं। देखो मोशन को जरा एनालाइज करो, मोशन किस तरीके से था यार, ये हमारा प्रोजेक्टाइल। अब ये अगर प्रोजेक्टाइल है तो देखो यहाँ पे यार एंगल्स देखते जाओ, एक ये एंगल बना, फिर ये एंगल बना, फिर यहाँ पे ये एंगल बना। तो ये बताओ एंगल पहले क्या हुआ, बढ़ा कि घटा? ये एंगल कितना था, 30 डिग्री। अब क्या होता जा रहा है, घटता जा रहा है। जब ऊपर तक जाएगा तो एंगल घटता जा रहा है, घटते 30 डिग्री से 0 डिग्री पे पहुंच गया, ये 30 डिग्री से 0 डिग्री पे पहुंच गया। यहाँ पे क्वेश्चन को चेंज भी करके मैं एक 60 डिग्री, चलो फिफ्थ पार्ट में 60 डिग्री भी लिख देता हूँ कि 60 डिग्री बनाए, किसके साथ, हॉरिजॉन्टल के साथ बनाए, सबका मतलब सेम है। अब देखो 30 डिग्री से कम होते होते मैक्सिमम हाइट पे जब गया तो यहाँ एंगल 0 डिग्री हो गया और फिर से इसका एंगल बढ़ता जा रहा है। पहले ऊपर की तरफ था, हॉरिजॉन्टल से ऊपर की तरफ, फिर हॉरिजॉन्टल से नीचे की तरफ, ये एंगल ऐसे चेंज हो रहा है। समझ में आ रही बात? यानी कि इस पॉइंट ऑफ टाइम पे कभी ऐसा होगा कि जो एंगल है मेरा वो एंगल कितना बन रहा है, इस पॉइंट ऑफ टाइम पे हो सकता है ना कि ये एंगल 20 डिग्री बन रहा हो, ये एंगल 20 डिग्री बन रहा हो। क्वेश्चन में अगर सिर्फ ऐसा लिखा हो कि, अ, वेलोसिटी वेक्टर 20 डिग्री अगर एंगल बनाए तो आप बताइए कि टाइम उस, उस पॉइंट ऑफ इंस्टेंट पे टाइम कितना हो रहा होगा जब वेलोसिटी वेक्टर 20 डिग्री एंगल बना रहा होगा। वेलोसिटी वेक्टर बना दिए मैंने, ये सब वेलोसिटी वेक्टर है यार, ये जो ऑरेंज से बनाए हैं ये सब क्या है, वेलोसिटी वेक्टर्स हैं और नेट वेलोसिटी है ये, हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल वेलोसिटी नहीं है, है ना, नेट वेलोसिटी है ये, ठीक। तो अब ये 20 क्वेश्चन में सिर्फ ऐसा आ जाएगी 20 डिग्री होगा तो 20 डिग्री तो दो जगह पे बन रहा है यार, 30 डिग्री से लेके 0 डिग्री के बीच में जो भी एंगल मैं बोलूंगा, 0 से लेके 30 के बीच में या फिर यहाँ पे 30 से 0 डिग्री के बीच में, तो दो बार बनेगा वो एंगल, हर, हर पॉइंट पे दो बार बनेगा। जैसे कि 20 डिग्री बोले तो देखो 20 डिग्री हॉरिजॉन्टल से यहाँ पे भी बन रहा है, एक पॉइंट और है during the time of descent, उस टाइम भी 20 डिग्री बन रहा है। हॉरिजॉन्टल से बोल रहे हैं तो हॉरिजॉन्टल से तो 20 डिग्री यहाँ पे भी बन रहा है, और कुछ बोला ही नहीं है। यहाँ पे 10 डिग्री बन रहा होगा तो यहाँ पे भी 10 डिग्री बनेगा, यहाँ पे 9 डिग्री बन रहा होगा, यहाँ पे भी 9 डिग्री बनेगा। 0 डिग्री सिर्फ और सिर्फ एक बार बनेगा, बाकी सारे एंगल जो हैं, सारे मतलब कितने 180 डिग्री 90 डिग्री, सारे एंगल नहीं, जो मिनिमम जो पहले एंगल दिया गया था 30 डिग्री, क्योंकि पहले जो भी एंगल दे दिया गया है बाद में वो एंगल क्या होने वाला है, घटने वाला है। तो अगर Projectile Motion को 30 डिग्री पे फायर किया है और क्वेश्चन में पूछा गया है कि 60 डिग्री पे बताओ कितना टाइम होगा, तो ये पॉसिबिलिटी है या नहीं है? ये पॉसिबिलिटी है कि नहीं है? 60 डिग्री एंगल वो जाके कभी बना सकता है क्या? प्रोजेक्टाइल को फायर तो किया गया था 30 डिग्री पे और फिर बोल रहे हैं कि 60 डिग्री कभी बनाएगा क्या? क्यों बनाएगा यार 60 डिग्री? क्योंकि एंगल, इनिशियल एंगल जितने पे हमने फायर किया है उसके बाद तो एंगल हमेशा घटता जाएगा यार, सिंपल सा लॉजिक है। फिर क्या होगा, हाफ पॉइंट पे बढ़ने के बाद फिर से बढ़ने लग जाएगा एंगल, बट पहले अगर पॉजिटिव बढ़ा था तो बाद में नेगेटिव बढ़ेगा हमारा, क्योंकि ऊपर जाते हैं है ना इस डायरेक्शन में, किस डायरेक्शन में, एंटी क्लॉकवाइज ऊपर जाते हैं तो पॉजिटिव, इस डायरेक्शन में जाते हैं तो नेगेटिव। पहला क्वेश्चन है 0 डिग्री विथ हॉरिजॉन्टल, तो उस इंस्टेंट पे टाइम बताइए, टाइम ऑफ फ्लाइट हमने फाइंड किया है भाई, टाइम ऑफ फ्लाइट कितना है बोलो? Time of flight 2 seconds, range 20√3 और मैक्सिमम हाइट, मैक्सिमम हाइट कितना है 5 मीटर। यही सॉल्व किया हम लोगों ने, यही लेके आए हैं अभी, ठीक। T इक्वल टू 2 सेकेंड, यहाँ पे यार 0 डिग्री तो हमें पता है कहाँ पे बनाता है, मैक्सिमम हाइट पे बनाता है, तो मैक्सिमम हाइट पे कब पहुंचता है, exactly half of the time of flight पे पहुंच जाता है, यानी कि 1 सेकंड पे यहाँ पे पहुंचा। पहले वाले का आंसर सिंपल ऐसे ही आ जाएगा 1 सेकेंड, सिंपली 1 सेकेंड, ठीक। 30 डिग्री विथ हॉरिजॉन्टल बोला है, सॉल्व करके कोई बता सकता है कि 30 डिग्री विथ हॉरिजॉन्टल कब बना रहा है? तो 30 डिग्री वाला भी सिंपल है, 30 डिग्री कब बना रहा है यार, देखो यहाँ पे 30 डिग्री तो यही इनिशियल पॉइंट पे बना रहा है, और जब गिरेगा तब भी बनाएगा 30 डिग्री, क्योंकि पूरा पूरा Projectile Motion जो है वो सिमेट्रिक मोशन होता है, पूरा पूरा Projectile Motion सिमेट्रिक मोशन होता है, है ना। जैसे जितना देर ऊपर जा रहा है उतना ही देर में नीचे आएगा, जितना देर मान लो 5 सेकंड का था, ढाई ढाई सेकंड में बांट दिया, तो इधर 1 सेकंड में जितना इसने ट्रैवल किया गया होगा लाइक दिस, ये पूरा Projectile Motion सिमेट्रिक होता है यार। कैसे सिमेट्रिक होता है कि अगर यहाँ जीरो से स्टार्ट किया, मान लो यहाँ पे एक सेकंड है और यहाँ तक इसको पाँच सेकंड लगे हैं, ठीक, तो ढाई सेकंड एग्जैक्टली यहाँ हो जाएगा। तो यहाँ पे ये एक सेकंड में जिस पॉइंट पे होगा एग्जैक्टली वाई डायरेक्शन में उसी पॉइंट पे यहाँ से एक सेकंड पे भी होगा, यानी कि फोर सेकंड पे भी वही होगा। टू सेकंड पे जहाँ पे है यहाँ पे थ्री सेकंड पे भी वही होगा। This is symmetric motion of projectile motion. ये बात समझ लेना, सिंपल सी बात है ना। पूरा Projectile Motion जो है वो कैसा होता है, सिमेट्रिक मोशन होता है। सिमेट्रिक यानी कि जिस एंगल पे यहां से हमने फेंका था वो एंगल भी बाद में बनेगा, कोई और दूसरा एंगल नहीं बनेगा। मान लो इस एंगल पे भेजा था, ये एंगल थर्टी डिग्री है, तो यहां पे जब ये गिरेगा ना, जब ग्राउंड को स्ट्राइक करेगा तब भी वो एंगल थर्टी डिग्री ही बनेगा। ये आप फाइंड भी कर सकते हैं। ये वाला जो एंगल बनेगा ये फिर से थर्टी डिग्री ही बनेगा, कोई और दूसरा एंगल नहीं बनेगा। हॉरिजॉन्टल के साथ मैं बोल रहा हूँ, ठीक, क्योंकि पहला भी हमने हॉरिजॉन्टल से लिया था तो बाद में भी क्या लेंगे, हॉरिजॉन्टल से ही लेंगे। तो समझ में आ रहा है, Projectile Motion एक तरह से पूरा सिमेट्रिक मोशन है यार, Projectile Motion सिमेट्रिक मोशन है। थर्टी डिग्री विथ हॉरिजॉन्टल, तो थर्टी डिग्री विथ हॉरिजॉन्टल दो टाइम पे आएगा, क्या, एक तो जीरो सेकेंड, एक तो ये जीरो सेकेंड पे और एक टू सेकेंड पे, दोनों ही टाइम पे ये थर्टी डिग्री बनाएगा, क्योंकि एक तो जब फायर किया गया है तब बनाएगा और एक जब हिट कर रहा होगा ग्राउंड को उस वक्त भी बनाएगा, ठीक, okay fine. Same as initial angle, same as initial angle, initial angle तो कितना है, थर्टी डिग्री है, थर्टी डिग्री कब बनाएगा ये पहले ही हो चुका है। समझ में आ रहा है। Ten degree with horizontal but downwards, ten degree with horizontal. चलो इस, इस, इसको मुझे बताओ यार, कितने लोग इसको सॉल्व कर पा रहे हैं कि कैसे करते हैं। Find the time at which, हाँ पार्ट फोर जो है, पार्ट फोर दिख रहा है सब लोगों को, ten degree with horizontal but downward direction में। इसी टाइप के क्वेश्चन मेनली आते हैं, है ना। टेन डिग्री बोला, अब बीच का कोई भी एंगल फाइव डिग्री बोल सकते थे, टू डिग्री, थ्री डिग्री, वन डिग्री, कोई भी एंगल तीस डिग्री से जीरो डिग्री के बीच में कोई भी एंगल बोल सकते थे। वो सब एंगल क्या है, पॉसिबल है और वो एक पर्टिकुलर टाइम पे ही बनता है। टेन डिग्री बोला गया है, मान लिया कि ये कोई पॉइंट है, यहाँ पे वेलोसिटी वेक्टर जो है वो टेन डिग्री एंगल बना रहा है, किसके साथ, हॉरिजॉन्टल के साथ टेन डिग्री बना रहा है। इस वाले पॉइंट की बात कर रहा हूं मैं, ठीक। तो यहाँ पे अब उसके पास दो कंपोनेंट होगा, one is V X and other is V Y, ठीक, V X and V Y, और ये जो है वो इन्हीं का रिजल्टेंट है, वी नेट और वी रिजल्टेंट होता है ना, ठीक। तो वेक्टर में आप लोगों ने पढ़ा होगा कि कोई भी दो वेक्टर्स हैं ऐसे, है ना। तो इसके बीच में अगर ये हम थीटा लेते हैं तो टेन थीटा हम बिल्कुल लिख सकते हैं, tan theta will be equal to, if this is y and this is x, तो हम लोग लिख सकते हैं y by x, है ना। Parallelogram law of vector addition में हम लोग रिजल्टेंट का एंगल भी फाइंड करते हैं और उसका मैग्नीट्यूड भी फाइंड करते हैं। अब देखो टेन थीटा, यहाँ पे भी मैं टेन थीटा लिखने जा रहा हूँ, कहाँ पे, यहाँ पे जो बना है मेरा, तो ये tan theta, this tan, tan क्या, टेन डिग्री, टेन ऑफ टेन डिग्री, यानी कि tan theta will be equal to, यहाँ पे देखो क्या लिखूंगा मैं, v y upon v x, v y upon v x, ऐसे ही लिखेंगे यार, y component upon x component, v y by v x. तो वी वाई क्या हमें पता है कि वी वाई कितना होता है, पता तो नहीं है लेकिन हम लोग फाइंड कर सकते हैं। कैसे फाइंड करेंगे यार, v is equal to u plus a t, यानी कि u y direction में कितना होता है, u sin theta होता है यार, y direction में u sin theta, यहाँ पे जो v है वो u sin theta होगा इधर और x direction में u cos theta होगा। तो u sin theta minus g t, ये जनरल इक्वेशन है velocity in y direction, and u cos theta is the general relation in velocity in x direction. कैसे लिखा है यार, u plus a t simply मैंने यूज किया है, x direction में जो a t है वो जीरो हो गया है और y direction में जो a t है वो एक्सेलरेशन जो है वो उसने g का काम कर दिया है। ये लाइन अगर लिखना आ गया आप लोगों को तो फिर इस टाइप के कितने भी क्वेश्चन आ जाए सिंपली सॉल्व कर सकते हैं। जब भी बोला जाए ऐसे कि वेलोसिटी इतना एंगल बना रहा है, एक्स वाई जेड इतना एंगल बना रहा है हॉरिजॉन्टल के साथ वर्टिकल के साथ, तो क्या करना है हमें, हमें वेलोसिटी का नेट जो है उसका टेन थीटा लिखना है कि टेन थीटा यहाँ पे टेन डिग्री है, ट्वेंटी डिग्री, थर्टी डिग्री, कितना भी हो सकता है, that is equal to y component of velocity upon x component of velocity. ठीक, u sin theta की वैल्यू लिख सकते हैं हम लोग, u sin theta यानी कि u twenty है, sin theta यानी कि टेन हो जाएगा, ten minus ten t upon u cos theta की value ten root three, ten root three, solve करके लिख रहा हूं यार, इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए। U cos theta, u की वैल्यू दी हुई है ट्वेंटी, कॉस थीटा की value root three by two, क्योंकि थीटा कितना है थर्टी डिग्री है, तो root three by two, solve करने पे टेन रूट थ्री, वो लिखा है मैंने टेन रूट थ्री। अब देखो इस तरफ क्या है, इस तरफ टेन ऑफ टेन डिग्री है, क्या करोगे, या तो अगर ये क्वेश्चन दिया गया है तो इसकी वैल्यू क्वेश्चन में प्रोवाइडेड होगी कि टेन ऑफ टेन डिग्री इतना होता है, नहीं तो हम साइंटिफिक कैलकुलेटर यूज करेंगे और उसकी वैल्यू निकाल लेंगे। अब अगर इसकी वैल्यू मुझे पता है, लेट्स से कि इसकी वैल्यू ए है, तो that is equal to A अब यहाँ पे वेरिएबल क्या है, सिर्फ और सिर्फ टाइम ही तो है, सिर्फ और सिर्फ टाइम, एक ही वेरिएबल है यार। समझ में आ रही है आपको कि कैसे सॉल्व करते हैं। अब यहाँ पे वेरिएबल एक ही है, एक इक्वेशन और एक वेरिएबल आराम से हम लोग सॉल्व कर सकते हैं। यहाँ पे अगर हमारे पास वैल्यू 5 आती है तो सिंपली ten root three into five fifty root three plus ten, तो टेन टी की यानी कि इस टाइम की हमारे पास वैल्यू पता चल जाएगी कि ये टाइम कितना आएगा। ये टाइम हमेशा ध्यान रखिएगा, अब 2 second time of flight 2 second आया है तो हमेशा उससे तो कम होना चाहिए। टेन टेन की वैल्यू 0.07, ओके 0.07 यहाँ पे पुट करके वैल्यू निकाल सकते हैं कि टाइम की वैल्यू कितनी आ रही है। अच्छी बात है, टेन ऑफ टेन बता दिया है कि 0.17 है। यशवीर वर्मा, ओके, ये वैल्यू डाल के उसके बाद 1.25 सेकेंड आपका आंसर आया है। ये वैल्यू यहाँ पे पुट करने के बाद आया है क्या आपका आंसर 1.25 सेकेंड्स, तब तो ठीक है। यानी कि जो टाइम है वो कितना हो जाएगा, 1.25 सेकेंड्स हो जाएगा। कब, जब वेलोसिटी वेक्टर हमारा 10 डिग्री एंगल बनाएगा। हाँ, हालांकि, अ, जब भी पूछा जाता है तो स्टैंडर्ड ही पूछा जाता है, जैसे 30, 60, 90, जिसकी वैल्यू हमें पता होती है वही एंगल का पूछा जाता है। तो जस्ट रैंडम एक एग्जाम्पल लिया था मैंने कि इस टाइप से। समझ में आया? कुछ भी होता है यहाँ पे, है ना, 10 डिग्री की जगह 30 डिग्री होता, 40 डिग्री होता, कुछ भी होता है यहाँ पे, तो यहाँ पे वेरिएबल क्या बनता, हमेशा एक ही बनता, वो टाइम। तो टाइम की वैल्यू एक इक्वेशन और एक वेरिएबल हम लोग सॉल्व कर सकते हैं। बोलो कोई दिक्कत? नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 60 डिग्री विथ हॉरिजॉन्टल। अब ऐसा पूछ दिया जाए 60 डिग्री विथ हॉरिजॉन्टल, तो क्या कभी 60 डिग्री बनाएगा यार, है ना। ऑप्शन में देखेंगे, ऑप्शन में लिखा होगा 1 second, 1.25 seconds, 1.3 seconds and 0.9 seconds. Sorry, यहाँ पे none of these, none of these. लोग बोलेंगे कुछ ना कुछ तुक्का मार के चले आएंगे। यार तुक्का मारने से पहले भी थोड़ा सा ब्रेन हम लोगों को यूज करना होता है। यहाँ पे कहा गया 60 डिग्री और Projectile Motion का इनिशियल एंगल 30 डिग्री, 60 डिग्री तो कभी ये बनाएगा ही नहीं, 60 डिग्री तो बनाएगा ही नहीं, तो इसका आंसर इन तीनों में से तो हो ही नहीं सकता, भले वैल्यू जो है फिक्स दी हुई है। हमारा आंसर क्या हो जाएगा, नन ऑफ दीज, कोई नहीं है इनमें से, 60 डिग्री। इसी टाइप से एक और क्वेश्चन बन जाता है कि टाइम ऑफ फ्लाइट जो है वो 2 सेकंड है और आपसे पूछा जाए कि हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस बताओ, पार्टिकल जो है 3 सेकंड पे कहाँ होगा, उसका हॉरिजॉन्टल डिस्प्लेसमेंट बताइए कि 3 सेकंड पे कितना होगा। क्या बोल रहा हूं मैं, ये पार्टिकल है, है ना। अब ये डायग्राम बना दिया मैंने तो डायग्राम बनाते ही क्लियर हो जाता है, इसलिए डायग्राम बनाना PHYSICS में पहला काम है। पहले डायग्राम बनाओ और मोशन को एनालाइज करो। डायग्राम बनाया आपने तब तो समझ में आ जाएगा। लोग क्या करते हैं, डायग्राम नहीं बनाते, क्वेश्चन को पढ़ा, डाटा एनालाइज करते हैं, फॉर्मूला देखते हैं, फॉर्मूला कौन सा है। क्वेश्चन में पूछा गया कि find the horizontal displacement, find horizontal displacement.
at t equal to 3 seconds. और यहाँ सॉल्व करने पे पता चल रहा है कि t equal to 2 second पे पार्टिकल हमारा गिर रहा है। तो लोग क्या करते हैं कि टाइम ऑफ फ्लाइट पहले फाइंड ही नहीं करते, देखते हैं और हॉरिजॉन्टल डिस्प्लेसमेंट फाइंड करना है, क्या करेंगे, एस एक्स की वैल्यू लिख देंगे u cos theta into t, u cos theta की वैल्यू 20 into root three by two into time, time कितना दिया हुआ है 3 सेकेंड, ये तो कुछ ना कुछ वैल्यू दे दिया है यार, 10 30 30 रूट थ्री, ये एस एक्स आया मेरा। ये क्या आ गया, हॉरिजॉन्टल डिस्प्लेसमेंट आ गया कि 30 रूट थ्री आ रहा है सर, नॉट पॉसिबल। चलो एक ने बोल दिया नॉट पॉसिबल, ठीक है, एग्जाम में भी यही चीज़ सोचनी है, ध्यान में रखना है, वहां पे भी दिमाग खोल के जाना है, ठीक। क्या कि इन्होंने बोला t equal to 3 second पे डिस्प्लेसमेंट बताइए, लेकिन हमारा पार्टिकल तो t equal to 2 second पे ही गिर जाएगा। टाइम ऑफ फ्लाइट फाइंड करना करके देखना है हमें, पहले पूरा एनालाइज कर लेना है मोशन का, कैसा हो रहा है, मैक्सिमम हाइट कितना है, रेंज कितना है, टाइम ऑफ फ्लाइट कितना है। सिंपली डायरेक्टली ये, ये इनिशियल वेलोसिटी दी आपको कि 20 मीटर पर सेकंड से at an angle of 30 degree fire किया गया है, तो बताइए कि हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस कितना होगा t equal to 3 second पे, t equal to 3। तो हॉरिजॉन्टल डिस्प्लेसमेंट का मतलब ये नहीं है कि वो रेंज पूछ रहे हैं आपसे, horizontal displacement t equal to अगर ऐसा बोला गया होता कि t equal to 1.25 seconds पे बताइए ये हॉरिजॉन्टल डिस्प्लेसमेंट कितना होगा, तो आप रेंज फाइंड करेंगे क्या? बिल्कुल नहीं, रेंज तो हमारा टाइम ऑफ फ्लाइट पे निकलता है। हम क्या करेंगे, हमेशा ये करेंगे u cos theta into t, horizontal displacement at any point of time will be equal to S x is equal to u cos theta into t हो जाएगा। तो u cos theta into t use करने से पहले थोड़ा सा हम अपना ब्रेन भी यूज करेंगे कि एक्चुअल उसका टाइम ऑफ फ्लाइट कितना है। रेंज तो आया था 20 रूट थ्री, लेकिन हॉरिजॉन्टल डिस्प्लेसमेंट आ रहा है 30 रूट थ्री। कुछ बात समझ में आई कि वैल्यू आप ये एक्चुअल में होता क्या है कि ये सब इक्वेशन है, ये सब इक्वेशन, ये मैथ्स है, फिजिक्स नहीं, ये मैथ्स है। ये जो भी मैं दिखा रहा हूँ, यहाँ पे एक इक्वेशन और लिख देता हूँ, displacement S is equal to U T plus half A T square, ऐसा एक रिलेशन लिख देता हूँ। अब ये पार्टिकल जो हमारा मोशन चल रहा होगा वो पार्टिकल रुक भी जाएगा, मान लो t इक्वल टू 5 सेकंड पे वो पार्टिकल रुक गया, t इक्वल टू 6 सेकंड आप डालेंगे तो क्या यहाँ पे वैल्यू नहीं आएगी इस इक्वेशन में? बिल्कुल आएगी, कुछ ना कुछ वैल्यू तो जरूर आएगी। लेकिन हमारा फिजिक्स क्या कहता है कि अरे भाई मोशन ही रुक चुका है, उसका डिस्प्लेसमेंट नहीं होगा, थोड़ा सा ब्रेन यूज कर लो। ये पार्टिकल जो है वो गिर चुका है, t इक्वल टू 3 सेकेंड पे वो आगे नहीं बढ़ेगा, उतने पे ही रह गया। तो t इक्वल टू 2 सेकेंड के बाद 3 सेकेंड हो, 4 सेकेंड हो, 10 सेकेंड हो, 100 सेकेंड हो, कितना ही सेकेंड पे पूछा जाए तो डिस्प्लेसमेंट कितना होगा, 20 रूट थ्री, जो कि हमारा रेंज आया है।
ये जो हमारा प्रोजेक्टाइल है, ये मैंने लेट से कि 70 डिग्री पे इनिशियली इसको फायर किया था, तो एक पॉइंट ऑफ टाइम यहाँ पे आएगा जहाँ पे ये 20 डिग्री एंगल बनाएगा हॉरिजॉन्टल के साथ। एग्री हो ना? ये तो आएगा ही 20 डिग्री, फिर ये 20 डिग्री बढ़ते बढ़ते इस पॉइंट ऑफ टाइम पे 70 डिग्री हो जाएगा। अगर आपको यकीन नहीं है तो मैंने क्या बताया कि टेन थीटा की वैल्यू जो मैंने लिखी थी, टेन थीटा किसके लिए, वेलोसिटी के लिए, कि v y by v x, तो वी वाई की वैल्यू डाल दीजिए यहाँ पे u sine theta minus g t upon u cos theta. अच्छा, ये टेन थीटा कौन सा है, ये टेन थीटा यहाँ वाला है यार, तो इसको कुछ और मान लेते हैं अल्फा, क्योंकि ये थीटा इनिशियल एंगल है, ये हमारा 70 डिग्री ये वाला है, ठीक। अब आपको ये डाउट था कि सर ये जो अल्फा है आप कह रहे हैं यहाँ पे 70 डिग्री बनेगा, लेकिन ये तो कंफर्म है ही नहीं कि 70 डिग्री बनेगा या नहीं बनेगा। मतलब इनिशियल 70 डिग्री पे फेंका था, फाइनल भी 70 डिग्री ही बनेगा, कुछ और बनेगा तो, तो यहाँ पे क्या करिए आप टाइम ऑफ फ्लाइट डाल के पुट कर दीजिए यार। जो टोटल टाइम है यहाँ पे जो टाइम डालेंगे ये अल्फा उसी के रिस्पेक्ट में है, तो यहाँ पे अगर आप टोटल टाइम ऑफ फ्लाइट डालेंगे तो ये अल्फा खुद ही आ जाएगा आपका, कंफर्म हो जाएंगे कि अच्छा हाँ 70 डिग्री पहले भी था और 70 डिग्री बाद में भी है, ठीक। तो क्वेश्चन हमारा ये था कि मान लो ये v1 वेलोसिटी है और ये v2 वेलोसिटी है, v1 और v2, मैं जस्ट तरीका बता रहा हूँ आप लोगों को, है ना, पूरा पूरा क्वेश्चन मैं सॉल्व नहीं कर सकता, बहुत टाइम चला जाएगा। तो v1 और v2 आपस में कब म्यूचुअली परपेंडिकुलर होंगे ये पूछ दिया गया कि वो टाइम इंटरवल फाइंड कीजिए, ठीक। तो थोड़ा सा वेक्टर वाला प्रोसेसर हो जाता है कि प्रोसेस हो जाता है कि जहां पे भी ऐसी कोई चीज़ आए, हम लोग जैसे फोर्स और ये सब भी चीज़ें पढ़ेंगे, तो जब भी दो चीज़ें, दो वेक्टर क्वांटिटी परपेंडिकुलर होने की बात आए तो क्या करेंगे कि उन दोनों वेक्टर क्वांटिटी का डॉट प्रोडक्ट ले लेंगे हम लोग। क्या करेंगे, डॉट प्रोडक्ट ले लेंगे, बिकॉज वी नो कि दो वेक्टर का dot product vector A dot vector B is zero when angle between A and B is 90 degree. ऐसा होता है ना यार, angle between A and B is 90 degree, A dot B equal to zero. क्योंकि सिर्फ अगर ये कंडीशन दे दी जाए तो आप सोच ही नहीं पाएंगे कि यार 90 डिग्री कब होगा। सिर्फ इसकी बात हो तो ये टाइम फाइंड कर सकते हैं, सिर्फ इसकी बात हो तो ये फाइंड कर सकते हैं, लेकिन हमें दोनों का पता नहीं है। मान लो एक का अगर पता भी है तो दूसरा फाइंड करना मुश्किल हो जाएगा, पूरा प्रोसेस फॉलो करना पड़ेगा। तो हम सिंपल तरीका क्या यूज़ कर सकते हैं कि दोनों वेक्टर हमें ये पता है कि दोनों पर, म्यूचुअली परपेंडिकुलर है, तो म्यूचुअली परपेंडिकुलर है तो इन दोनों के बीच का डॉट प्रोडक्ट तो जीरो होना ही चाहिए, ठीक। डॉट प्रोडक्ट अब करना ये पड़ेगा कि हमको जो v1 है वेक्टर फॉर्म में लिखना पड़ेगा, यानी कि x1 i cap plus y1 j cap and v2 will be equal to x2 i cap plus y2 j cap. दिख रहा है नहीं दिख रहा है?
V1 and V2 मैं वेक्टर फॉर्म में लिखूंगा, यहाँ पे पुट कर दूंगा, यहाँ पे जीरो डाल दूंगा। जो भी अननोन्स है वहाँ से इक्वेशन बन जाएगी और वो अननोन हमें पता चल जाएंगे। तो इस तरीके बहुत सारे क्वेश्चन बन सकते हैं कि इतना एंगल है, इतना एंगल है, 90 डिग्री है, 180 डिग्री है, है ना, जो भी पॉसिबल एंगल है, 30 डिग्री है, तो उन सबको कैसे डील किया जाता है, समझ में आया आप लोगों को? कैसे टेन थीटा का यूज़ करना है, कैसे वेक्टर का यूज़ करना है, है ना। आई होप कि आप लोगों को कुछ कुछ चीज़ें क्लियर हुई हो। क्वेश्चन करेंगे और अच्छे से क्लियर होगी। डाउट है अपने डाउट पूछिए। थोड़ा सा हम लोग Relative Velocity के बारे में भी पढ़ लेते हैं कि Relative Velocity का कॉन्सेप्ट क्या होता है। Relative Velocity, और next topic of interest is Relative Velocity. देखो यार, Relative Velocity क्या है। मोशन रिलेटिव होता है, ये बात तो हम लोग पहले भी कर चुके हैं, ठीक। Relative Velocity का मतलब velocity of one person with respect to other person. Like there are two particles, particle A और पार्टिकल बी। मान लो पार्टिकल बी वी बी से चल रहा है और पार्टिकल ए वी ए से चल रहा है, ठीक। अब देखो बहुत सारे केसेस बन जाते हैं इसमें, क्या कि वी बी जो है is greater than V A, V B is equal to V A, और तीसरा कि V B is less than V A, ठीक। ये सारे केसेस बनेंगे जिनमें ये एक दूसरे को देख रहे हैं रिलेटिवली। अगर कोई थर्ड पर्सन हो, सी पर्सन हो और बाहर बैठा हो तो उसके लिए तो कोई चेंज नहीं आएगा, उसको तो पहले भी लगेगा कि हाँ वी बी चल रहा था इतनी वेलोसिटी से और वी ए भी चल रहा था अपनी इस वेलोसिटी से। लेकिन अगर ऐसा कुछ हुआ तो यहाँ पे जो इन दोनों के देखने का जो नज़रिया है वो चेंज हो जाएगा। वी बी बड़ा है वी ए से या वी बी छोटा है वी ए से, इससे बहुत फ़र्क पड़ेगा इन दोनों के नज़रिए से। उसके लिए वी सी के लिए तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, सी अपना रुका हुआ है, रेस्ट पे है, ये ए और बी को आराम से देख रहा है, ठीक। पहला केस देखते हैं हम लोग, V B is greater than V A. जब ऐसा होगा कि वी बी वी ए से बड़ा होगा, है ना, velocity of B is greater than V A, तो उस केस में क्या होगा कि जो बी है वो तेज दौड़ेगा और ए है वो धीरे दौड़ेगा। तो ए को ये लगेगा कि मैं तो रुका हुआ हूं और बी मुझसे दूर जा रहा है।
This is relativity और Relative Velocity. अगर ए की तरफ से देखना है, है ना, कि ए के रिस्पेक्ट में देखो कि बी क्या कर रहा है, तो ए के रिस्पेक्ट में जब देखेंगे, है ना, जब मैं खुद वो ऑब्जर्वर बन जाऊंगा तो मेरे रिस्पेक्ट में बी क्या करेगा, दूर जा रहा है। मुझे ये नहीं पता है कि मैं चल रहा हूं या नहीं चल रहा हूं, बट ये मुझे पता है कि हाँ मैं स्टेशनरी हूं, बट बी क्या है, मुझसे दूर जा रहा है। सेकेंड केस वैसा ही, V B is equal to V A, दोनों चल रहे हैं, V B is equal to V A, यानी कि ये सी बोलेगा हाँ बी भी चल रहा है ए भी चल रहा है, बट जब दोनों इक्वल हो जाएंगे तो ए बोलेगा कि बी नहीं चल रहा है और बी बोलेगा कि ए नहीं चल रहा है, हालांकि दोनों तो चल रहे थे यार, है ना। फॉर एग्जाम्पल जैसे हम लोग साइकिल ही चलाते हैं, अगर दो फ्रेंड साथ में साइकिल चला रहे हैं, है ना, तो किसी भी एक पॉइंट को पकड़ लो अपने फ्रेंड पे कि ये पॉइंट है, वो पॉइंट आपसे दूर होगा क्या? नहीं दूर होगा। जहां जहां आप जाएंगे वहां वहां वो भी जाएगा, अनटिल एंड अनलेस कि आप ग्राउंड को देखें या फिर इन दोनों सिस्टम से किसी और पार्टिकल को देखें, तब तक आपको पता नहीं चलेगा कि आप दोनों चल रहे हैं या नहीं चल रहे हैं। Like two person sitting in a train, है ना, ट्रेन में बैठे हुए अब वो एक दूसरे को देख रहे हैं, अंधेरा हो गया, वो एक दूसरे को देख रहे हैं, क्या उन्हें पता चलेगा कि वो चल रहे हैं या रुके हुए हैं? वो तो यही बोलेंगे यार हम रुके हुए हैं, ना वो चल रहा है ना मैं चल रहा हूँ। बट हाँ, किसी थर्ड पर्सन जो आउटसाइड है उससे पूछो कि ये दोनों चल रहे हैं तो चल रहे हैं, यानी कि इन कंडीशन से इनके मोशन को जो एक दूसरे का इनका नजरिया था, पर्सपेक्टिव था, वो चेंज हो रहा है, है ना। जब V B greater than V A था तो बी, यहां लिख रहा हूं मैं पहली condition, B is moving away, away from A, है ना। कब की बात कर रहे हैं, विथ रिस्पेक्ट टू ए की बात कर रहे हैं, मैं पूरे टाइम में विथ रिस्पेक्ट टू ए की बात कर रहा हूं कि ए ही देख रहा है, अब पूरे मोशन को ए ही देख रहा है, अब ए को एनालाइज करना है कि क्या हो रहा है। तो इसमें ये बोलेगा कि बी इज मूविंग अवे पहले वाले में, दो में बोलेगा कि B is stationary, B is stationary. तीसरे में क्या बोलेगा, V B is greater than V A, B चल रहा है लेकिन ए की वेलोसिटी से कम चल रहा है, यानी कि क्या होगा, बी ए के पास में आता जाएगा। एक्चुअली में होगा क्या कि ए तेज दौड़ रहा था तो ए बी के पास में आता जाएगा, लेकिन ए बोलेगा कि मैं तो रुका हुआ हूं, बी मेरी तरफ चला आ रहा है। बी क्या कर रहा है, मेरी तरफ चला आ रहा है। क्यों? क्योंकि ए के पर्सपेक्टिव से देख रहा है। अगर सी के पर्सपेक्टिव से देखें, सी बोलेंगे हाँ बी चल रहा था, ए भी चल रहा था, लेकिन बी थोड़ा कम वेलोसिटी से चल रहा था, ए ज्यादा वेलोसिटी से चल रहा था। लेकिन अगर इस केस में जब बी की वेलो-, बी की वेलोसिटी ए से कम है, ए से पूछेंगे तो ए बोलेगा मैं तो रुका हुआ था, बी जो है वो मेरे पास में आ रहा था, यानी कि इसको ठीक उल्टा दिखाई देगा, बी उल्टा इसी की तरफ आ रहा है ऐसा दिखाई देगा।
बोले समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है? क्यों? क्योंकि बी जो है वो बहुत कम स्पीड से चल रहा था, ए बहुत तेज स्पीड से चल रहा है। तो हमारी तरफ से भी देख के देखिए ना, बाहर से भी देखिए, दोनों क्या होंगे, पास में आते जाएंगे। बट ए को तो ये पता है कि मैं तो चल ही नहीं रहा हूँ ना। ट्रेन में बैठे हुए आदमी से पूछोगे कि ट्रेन चल रही है नहीं चल रही है, तो वो बिना बाहर देखे क्या बता, बता पाएगा क्या? नहीं बता पाएगा, अनटिल अनलेस की वाइब्रेशन और ये सब फील कर रहा है। एरोप्लेन में नहीं पता चलेगा आपको कि आप चल रहे हैं या रुके हुए हो, है ना, अनटिल अनलेस की बादल आ जाए, अच्छे अच्छे बादल गुजर रहे हैं तो आप बोले हाँ चल रहे हैं, नहीं तो अंधेरा हो गया तो आपको पता नहीं चलेगा। वो चीज़ क्या है, वो दैट इज Relative Velocity. तो वही चीज़ मैं यहाँ पे कह रहा हूँ कि जब V B is less than V A, तो ए कहेगा कि B is coming towards me, यानी कि देखो तीनों केस में चेंजेस आ गए। जो पर्सपेक्टिव था ए का, यानी कि मोशन जो है वो टोटली रिलेटिव है, कौन देख रहा है, कहाँ से देख रहा है, कैसे देख रहा है। तो ये जो रिलेटिव है कि ए बी को देख रहा है, इसको लिखते कैसे हैं, देखो ऐसे लिखते हैं, velocity of A, velocity of A देख रहा है और बी का लिखना है, बी की वेलोसिटी कितना है, यानी कि velocity of B with respect to A, ऐसे लिखते हैं, velocity of B with respect to A, ऐसे लिखते हैं, velocity of B with respect to A. Mathematically क्या होगा, V B A, velocity of B with respect to A is equal to V B minus V A, V B minus V A. अब ये सारी सिचुएशन जो है आप इसमें वैल्यू पुट करते जाइए, कुछ भी वैल्यू अज्यूम कीजिए इनकी। मान लीजिए एक केस में इसकी 10 है, इसकी 5 है, एक में इसकी 5 है, इसकी 5 है, एक में इसकी 5 है और इसकी 10 है, ये तीन केस बन गए। तीन केस में डाल के देखो, देखो यहाँ पे अलग अलग वैल्यू आएगी यार, है ना, अलग अलग वैल्यू आएगी। और जो हमने कहा था तीसरे केस में कि B की velocity with respect to A negative आ जाएगी इस वाले केस में, तीसरे केस में नेगेटिव आने का मतलब ही ये है कि ये सामने नहीं जा रहा है, ये तो पीछे आ रहा है, तो वो यहां से प्रूफ हो जाएगा। This is what velocity of B with respect to A, जो वेक्टर फॉर्म है, ये वेक्टर फॉर्म है, ये velocity is a vector quantity, vector form में लिखा है मैंने। तो ये ओवरव्यू था कि Relative Velocity कैसे डील की जाती है, ठीक। आई होप कि, अ, Relative Velocity आपको थोड़ा बहुत समझ में आया हो। नेक्स्ट क्लास में हम लोग रिलेटिव वैल्यू पे कुछ क्वेश्चन करेंगे और कुछ, कुछ कॉन्सेप्चुअल चीजें और हैं जो मैं आपको बताऊंगा, ठीक। ओके, थैंक यू।
On STUON study is always on. Concepts के बेहतर रियलाइजेशन के लिए STUON पर बने रहिए।